12 केंद्रों में 5 या 652 अभ्यारती दे रहे हैं लोक सेवा आयोग की प्रारंबिक परिक्षा मौगन जिले में भी बनाया गया एक केंद 423 अभ्यारती वहां भी बैठेंगे आपको बता दें कि लोक सेवा आयोग की प्रारंबिक परिक्षा आज 23 जून को हो रही है इस परिक्षा के लिए रीवा शहर में 12 केंद बनाए गए हैं जिसमें 5 या 652 अभ्यारतीत बैठे हैं प्रारंबिक परिक्षा के लिए नियुक्त संभागी प्रेचक सेवा निवरित आई एस अधिकारी के एस गौतम दौरा 12 परिक्षा केंदरों तता माउगन जिला के एक परिक्षा केंदर का निरिक्षन किया गया था तता वहां की विवस्ताओं का उलोकन किया गया था इससे पूर्व रिवाजले की पुलिस त्वारा सभी होटलों में भी जाच की गई थी सुरक्षा विवस्ता के पुक्ता इंतरजाम किये गए हैं उलेक निये की दो पालियों में परिक्षाएं आयोजित हो रही हैं बता दें कि पहली पाली की परिक्षा सुबह 10 वजे से सुरू हो गई थी जो 12 वजे तक चली हैं जबकि दूसरी पाली की परिक्षा दुफैर सभा 2 वजे से साम सभा 4 वजे तक आयोजित होगी गर तलो है कि इस परिक्षा को लेकर कुछ ब्रामक ख़बरें भी सोशल मीडिया में प्रसारिط की गई थी, जिसका लोग सेवा आयोग ने खंडन कर दिया है आयोग ने निया समय पर परिक्षा होने की जानकारी दी है साती ब्रामक खवरों का प्रसार करने वालों के विरुद करणू उनी कारवाई की भी चिताबनी दी गई है प्रिलिंग कर फेपर था 24 पेपर बहुत अच्छा था और पेपर इज़ी टूू मौडरेट था और क्रेंच की वे प्रशन से बहुत सारे प्रश्न आये थे और इस बार जो है, वो खानी से भी बहुत सारे प्रश्ने देखने को मिले, मतलब अलोवर अगर देखे तो पेपर जो था वो पिछली वार वाले से थोड़ा टकता, बट अच्छा पेपर था, मतलब पढ़ने वाले विद्यारतियों को बहुत लाब हुआ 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 ह छीचर को पाठ्कश को प्रशच को प्रशच को अच्छा दो है, मतलब पर इस बार ना है, ऐसी को तो फुस्क्री पुछ नाम है आपको मेरा नाम समेती है आज का पेपर आपनों का अज अच्छा गया था और वह बहुत अच्छा गया था पिछले मुका बहुत बहुत इसे पेपर प्रिली मेरी एक्जाम था झाल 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 झा